नमस्कार दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। इससे पहले आप लोगों को वीडियो लेक्चर दिया गया और वह था महादेवी वर्मा पर आधारित। महादेवी वर्मा की जो रचना आपके पाठ्यक्रम में है, मेरा परिवार, उस पर आधारित आपको लेक्चर मिला। मेरा परिवार में कुल कितने संस्मरण हैं, पहला संस्मरण कौन सा है, अंतिम संस्मरण क्या कौन सा है। उसके अलावा ठकुरी बाबा की बात हम लोगों ने की, उसी में पथ के साथ है, स्मारिका, स्मृति की रेखाएं, इन सब में कितने कितने रेखाचित्र संकलित हैं और इन संग्रहों का प्रकाशन वर्ष क्या है, इन सब की बात हम लोगों ने इससे पिछले लेक्चर में की है। अब उसके बाद हम लोग करने जा रहे हैं यहाँ पर रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना माटी की मूर्तें। जब रामवृक्ष बेनीपुरी की बात होती है तो सबसे पहले जो भी साहित्य का बच्चा होगा, जो भी साहित्य का अभ्यर्थी है, उसके जबान पर एक ही बात आती है कि लोग माटी की मूर्तें बनाकर सोने के भाव बेचते हैं, पर बेनीपुरी सोने की मूर्तें बनाकर माटी के भाव बेचते हैं। यह मैथिली शरण गुप्त ने कहा है और आप सभी लोगों को याद होगा। तो चलिए शुरू करते हैं रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना माटी की मूर्तें। रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में और इनका देहांत उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ। ये शुक्लोत्तर युग के प्रमुख रेखा चित्रकार हैं। बेनीपुरी जी हिंदी के सर्वश्रेष्ठ रेखा चित्रकार माने जाते हैं। इनके रेखा चित्र कुछ इस प्रकार हैं, जैसे लाल तारा, माटी की मूर्तें, गेहूं और गुलाब, मील के पत्थर। इनका प्रकाशन कब हुआ? तो उन्नीस सौ अड़तीस में, उन्नीस सौ छियालीस में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ सत्तावन में। प्रकाशन की दृष्टि से कालक्रमानुसार ये रचनाएं पूछी जाती हैं, तो इन्हें आप जरूर ध्यान रखिएगा कि किसका प्रकाशन कब हुआ है। अगर हम लाल तारा की बात करें या माटी की मूर्तें की बात करें तो इसमें देखेंगे कि रामवृक्ष बेनीपुरी का जो पहला संग्रह है, पहला रेखाचित्र संग्रह है, जिसमें बौद्धिकता प्रधान रेखाचित्र संकलित हैं लाल तारा में, और यही इनका पहला रेखाचित्र संग्रह है। इसमें हलवाहा, हंसिया, हथौड़ा, कुदाल, डुगडुगी, जिंदाबाद, रेलगाड़ी आदि का रेखांकन किया गया है। यह रेखाचित्र बेनीपुरी के विद्रोही और मार्क्सवादी दृष्टिकोण के द्योतक हैं। वहीं माटी की मूर्तें में उन्होंने गांव के परिचितों के आत्मीय चित्र खींचे हैं। गेहूं और गुलाब के रेखाचित्र भौतिकता और आध्यात्मिकता के समन्वय पर बल देता है। मील के पत्थर में मुख्यतः साहित्यकारों के रेखाचित्र हैं। माटी की मूर्तें की अगर हम बात करें तो इस संग्रह में इन्हें विशेष ख्याति मिली।
इसमें उन्होंने समाज के उपेक्षित पात्रों को गढ़कर नायक का दर्जा दे दिया और इस संग्रह में हम देखते हैं कि बारह रेखा चित्र संकलित हैं माटी की मूर्तें में। सबसे इसमें पहला रेखा चित्र अगर हम देखें तो कौन सा है? रजिया है। सबसे नया भी रजिया ही है। बाद के संस्करण में रजिया जोड़ा गया तो रजिया नामक जो रेखा चित्र है वो पहला है और सबसे नया भी है। उसके बाद बलदेव सिंह है, सरजू भैया, मंगर, रूपा की आजी, देव, बालगोविंद भगत, भौजी, परमेश्वर, बैजू मामा, सुभान खां और बुधिया, ये बारह रेखा चित्र इसमें संकलित हैं। जब रेखा चित्र की बात आती है, इससे पहले मैंने जो लेक्चर लिया महादेवी वर्मा का, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि रेखा चित्र किसे कहते हैं, किसने क्या परिभाषा दी है। रेखा चित्र के विकास में भी मैंने आप लोगों को सारी परिभाषाएं बताई थी। अक्सर परीक्षा में अब वर्तमान समय में हम देखें तो कथन के प्रश्न खूब पूछे जाते हैं। एक कथन है, चित्र में रेखाएं जो काम करती हैं वही काम साहित्य में शब्द करते हैं। किसने कहा है? अगर आपको पता है तो भी, अगर नहीं पता है तो भी वीडियो के कमेंट में जरूर बताएं कि चित्र में रेखाएं जो काम करती हैं वही काम साहित्य में शब्द करते हैं। साहित्य शास्त्र परिचय नामक रचना का ये कथन है। अब आपको पता होगा कि साहित्य शास्त्र परिचय रचना किसकी है। कथन है, चित्र में रेखाएं जो काम करती हैं वही काम साहित्य में शब्द करते हैं, यह राधा वल्लभ शास्त्री ने कहा है साहित्य शास्त्र परिचय रचना में। अगर नहीं पता है तो लिख लें, राधा वल्लभ शास्त्री का कथन है कि चित्र में रेखाएं जो काम करती हैं वही काम साहित्य में शब्द करते हैं। बनारसी दास चतुर्वेदी ने भी, क्योंकि कई जगह आपको मिल जाता है कि कौन सा संस्मरण है, कौन सा रेखा चित्र है, कौन सा आत्मचरित्र है। यह संशय सिर्फ आपको ही नहीं है, यह संशय साहित्यकारों को भी रहा है। जैसे बनारसी दास चतुर्वेदी ने कहा है, वो बनारसी दास चतुर्वेदी की एक पुस्तक है संस्मरण, अगर आपको नहीं पता है तो लिख लीजिए, संस्मरण नाम से एक ग्रंथ की रचना की बनारसी दास चतुर्वेदी ने। और जो संशय आपके मन में है वही संशय बनारसी दास चतुर्वेदी के मन में था। उन्होंने कहा कि संस्मरण, रेखा चित्र और आत्मचरित्र, इन तीनों में हम देखें तो एक दूसरे से ये तीनों इतना संबद्ध हैं कि एक की सीमा दूसरे से कहाँ मिलती है और कहाँ अलग हो जाती है, इसका निर्णय करना कठिन है।
ये बनारसी दास चतुर्वेदी का कथन है। उन्होंने अपनी पुस्तक संस्मरण में कहा है। तो ये ऊपर आपने देखा कि कौन-कौन से संस्मरण इसमें संकलित हैं। उपरोक्त रेखाचित्र की श्रेष्ठता का अनुमान मैथिली शरण गुप्त के इस कथन से लगाया जा सकता है कि लोग माटी की मूर्तें बनाकर सोने के भाव बेचते हैं, पर बेनीपुरी सोने की मूर्तें बनाकर माटी के भाव बेचते हैं। यहाँ पर जब इस कथन की बात आती है तो आप देखेंगे कि इसका मतलब जाहिर सी बात है, मैथिली शरण गुप्त ने अगर कहा है तो वाकई में बेनीपुरी जी की रचना में वो बात जरूर होगी। शिवपूजन सहाय ने इनके बारे में ऐसे ही नहीं कहा है। शिवपूजन सहाय जी ने भी कहा कि बेनीपुरी का लिखा गद्य चपल खंजन की तरह फुदकता हुआ चलता है। अगर आपको नहीं पता है तो जरूर लिख लें। शिवपूजन सहाय ने कहा कि बेनीपुरी का लिखा गद्य चपल खंजन की तरह फुदकता हुआ चलता है। शिवपूजन सहाय का कथन है। तो जिस तरीके से शिवपूजन सहाय जी ने कहा, मैथिली शरण गुप्त ने कहा, तो केवल ये इनकी एकलौती रचना नहीं है रामवृक्ष बेनीपुरी की माटी की मूर्तें कि उसी में सारी विशेषता पाई जाती हैं। अगर आपने चिता के फूल कहानी पढ़ा होगा, उस दिन झोपड़ी रोई कहानी आपने पढ़ा होगा, तो जितना कथन इनके बारे में कहा गया वो सारी चीजें चरितार्थ होती आपको दिखेंगी चिता के फूल कहानी में, उस दिन झोपड़ी रोई कहानी में, जो कि बेनीपुरी जी का है। आपके मन में एक सवाल और आता होगा, रामवृक्ष बेनीपुरी, ये बेनीपुरी उपनाम किसने दिया? अक्सर आपने देखा होगा कि जितने भी रचनाकार हैं, जितने भी साहित्यकार हैं, उनके जो उपनाम हैं, उपनाम के बारे में अक्सर प्रश्न पूछा जाता है। बेनीपुरी उपनाम किसने दिया? अब आपको लग रहा होगा कि मैंने तो कहीं नहीं पढ़ा है, बेनीपुरी उपनाम के बारे में सुना भी नहीं है कि इन्होंने रखा कब। अगर आपको नहीं पता है तो भी, और पता है तो भी कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपको बता दे रहा हूं। रामवृक्ष बेनीपुरी को बेनीपुरी उपनाम किसी ने दिया नहीं, बल्कि रामवृक्ष बेनीपुरी का जो पूर्व नाम था वो था रामवृक्ष शर्मा। रामवृक्ष शर्मा नाम था इनका।
रामलोचन शरण, नाम लिख लीजिए अगर लिखना है। रामलोचन शरण ने बेनीपुरी जी से कहा कि शर्मा जी, आप अपने निवास स्थान के आधार पर क्यों नहीं अपना नाम उपनाम बेनीपुरी रख लेते हैं? तो रामलोचन शरण के कहने पर, ध्यान रखना, राम वृक्ष शर्मा ने रामलोचन शरण के कहने पर बेनीपुरी उपनाम रखा और अपना नाम लिखा रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी ने अपने साहित्य में पत्नी के लिए प्रार्थना शब्द प्रार्थना शब्द का प्रयोग किया है। यह भी एक नया तथ्य आपके लिए हो सकता है। रामवृक्ष बेनीपुरी ने अपने साहित्य में पत्नी के लिए प्रार्थना शब्द का प्रयोग किया है। खैर, हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो बीच की बातें थोड़ी हो गई। गेहूं और गुलाब रेखाचित्र संग्रह में अधिकांश रेखाचित्र प्रतीकात्मक हैं। इसमें कुछ इस तरीके के रेखाचित्र संकलित हैं, जैसे गेहूं और गुलाब, चरवाहा, मीरा नाची रे, घास वाली आदि। मील के पत्थर रेखाचित्र में पंद्रह साहित्यकारों के रेखाचित्र संकलित हैं। पंद्रह साहित्यकारों के रेखाचित्र संकलित हैं। बापू की कुटिया में प्रेमचंद अमर हो, ये मील के पत्थर में संकलित रेखाचित्र हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि जो परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, अभी तक जो पूछा गया है वो इस तरीके का प्रश्न पूछा गया है कि मील के पत्थर में कुल कितने रेखाचित्र संकलित हैं। आपने सीधा सीधा उत्तर दे दिया पंद्रह। लेकिन अगर थोड़ी गहराई से प्रश्न पूछे जाएं तो क्या आपको उनके उत्तर पता है? जरूर बताइएगा। चलिए देखते हैं पंद्रह कौन-कौन से हैं और आपसे प्रश्न भी पूछते चलते हैं। कमेंट में आपके उत्तर का इंतजार रहेगा। बापू की कुटिया में साधारण है, कोई दिक्कत नहीं। प्रेमचंद अमर हो, साधारण है। बर्नार्ड शाह साधारण है। लेकिन हमारे राष्ट्रपति, यहां पर जो हमारे राष्ट्रपति इन्होंने लिखा मील के पत्थर रेखा चित्र में हमारे राष्ट्रपति इन्होंने जो रेखा चित्र लिखा है, इसमें किसे याद किया है, किसके बारे में लिखा है, किस राष्ट्रपति की बात इन्होंने की है, ये सारी चीज़ आपको कमेंट में बताना है कि क्या आपको पता था। हमारे राष्ट्रपति में इन्होंने राजेंद्र बाबू को याद किया, राजेंद्र प्रसाद को याद किया। यूरोप के कलाकार, ये भी साधारण है, जो शब्दशः आचार्य थे। रामवृक्ष बेनीपुरी ने मील के पत्थर में जो रेखाचित्र लिखा, जो शब्दशः आचार्य थे, कौन शब्दशः आचार्य थे, किसकी बात रामवृक्ष बेनीपुरी इस रेखाचित्र में कह रहे हैं? आचार्य नरेंद्र देव। आचार्य नरेंद्र देव की बात कर रहे हैं, जो शब्दशः आचार्य थे, किसे कहा है रामवृक्ष बेनीपुरी ने मील के पत्थर में? तो आचार्य नरेंद्र देव को कहा है। कोई सुखी नहीं, ये जो रेखाचित्र है वो एरियल की एक आत्मकथा है, कॉल नो मैन हैप्पी। उन्होंने कहा कि जब एरियल ने अपनी आत्मकथा ये लिख दी, कॉल नो मैन हैप्पी, कोई सुखी नहीं, तो उस पर आम लोग कैसे हो सकते हैं, उस पर विचार कर रहे हैं। विनोबा के साथ दो दिन, विनोबा भावे के साथ दो दिन, इसमें भी कोई खास नहीं है। कथा के ये जादूगर, कथा के ये जादूगर में राम वृक्ष बेनीपुरी ने कितने रचनाकारों का नाम लिया है, ये भी आपके लिए एक प्रश्न बन रहा है कि मील के पत्थर रेखा चित्र में लिखित कथा के ये जादूगर में कितने कथाकारों की बात की गई है? दस कथाकारों की बात की गई और उन दस में से कथा के ये कथा के प्रमुख जादूगर कौन है? तो टॉलस्टॉय को माना है। किसको माना है? टॉलस्टॉय को माना है। दसवां जो रेखा चित्र है, दिवाली फिर आ गई सजनी। ग्यारहवां है रोटी और शराब, बारहवां है भूख और कला, तेरहवां है एक भारतीय आत्मा। एक भारतीय आत्मा, ये तो आप जानते हैं माखनलाल चतुर्वेदी, इनकी बात की गई है, ये तो साधारण प्रश्न है। एक साहित्यिक सत, एक साहित्यिक संत, तो यहाँ एक साहित्यिक संत कौन है? मील के पत्थर में राम वृक्ष बेनीपुरी ने जो रेखाचित्र लिखा, एक साहित्यिक संत, वह साहित्यिक संत कौन है? किस साहित्यिक संत की बात राम वृक्ष बेनीपुरी मील के पत्थर में कर रहे हैं? तो वह उस साहित्यिक संत का नाम है शिव पूजन सहाय। आप लिख लें शिव पूजन सहाय। पंद्रहवां रेखाचित्र है जिसमें लिखा है कोई हंसना इनसे सीखे। अब आपको पता होगा कि पिछले दिनों मैंने लाइव कक्षा में आप लोगों को एक प्रश्न दिया था, हास्य रसावतार, कि हास्य रसावतार किसे कहा जाता है?
लाइव कक्षा में मैंने प्रश्न दिया था, याद होगा आप लोगों को। अगर याद है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हास्य रसावतार किसे कहा जाता है? जिसे हास्य रसावतार कहा गया है उन्हीं की बात रामवृक्ष बेनीपुरी ने अपने इस रेखाचित्र मील के पत्थर में कोई हंसना इनसे सीखे के लिए कहा है। और अगर नहीं याद है, जो भी हमारे नए मेंबर्स हैं, वीडियो देख रहे हैं, ये पब्लिश वीडियो है, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक कर लीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो पब्लिश किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। साथ ही हमारे साथ अगर नए बैच में जुड़ना चाहते हैं तो कल 15 अगस्त से नया बैच शुरू हो रहा है, जिसमें भाषा विज्ञान शुरू की जाए, किया जाएगा। वहाँ से लेकर इकाई 10 तक, अन्य विधा तक हम लोग यहीं पर फिर आकर पहुँचेंगे, जहाँ आज आप देख रहे हैं। 50 दिन का ये पूरा बैच है। उसकी क्या फीस होगी, ये सारी जानकारी ऊपर दिए गए नंबर पर फ़ोन करके या व्हाट्सएप करके आप ले सकते हैं। यहाँ पर नंबर मैं एक बार लिख दे रहा हूँ, जिन लोगों को नंबर ना मिले, किसी ने कल कमेंट किया था कि सर कहीं पर भी नंबर नहीं दिख रहा है, जबकि हर जगह मैंने नंबर दे रखा है। यहाँ पर आप देख लें, ये नंबर है, इस पर फ़ोन कर लीजिए चाहे व्हाट्सएप कर लीजिए, तो फीस और सारी जानकारी आपको बता दी जाएगी। आठ शून्य पाँच दो पाँच आठ चार शून्य शून्य चार, ये नंबर है। तो कोई हंसना इनसे सीखे, जो मैं बात कर रहा था, यह है हास्य रसावतार जगन्नाथ प्रसाद चतुर्वेदी। लिख लें जो भी नए लोग हैं, कोई हंसना सीखे किसे कहा गया, तो जगन्नाथ प्रसाद चतुर्वेदी को कहा गया है। तो इस तरीके से इनमें कौन कौन से हैं उनकी बात हम लोगों ने कर ली, किसने क्या कहा है उनकी बात हमने कर ली, रामवृक्ष बेनीपुरी को बेनीपुरी उपनाम कहाँ से मिला, कैसे मिला, किसकी सलाह पर इन्होंने रखा, ये सारी चीज़ें। पत्नी के लिए इन्होंने कौन सा शब्द प्रयोग किया है, इससे पहले के लेक्चर में आपने देखा कि रेखाचित्र के विकास में किन दो पत्रिकाओं का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इन सारी चीज़ों की बात हम लोगों ने इस लेक्चर में कर ली है। बाकी जो बचा हुआ है वो आपको कल मिल जाएगा और कल इस इकाई को हम लोग समाप्त करेंगे। अभी आपका जो रह गया है, एक रमेश चंद्र शाह का अकेला मेला रह गया है, जानकी वल्लभ शास्त्री का निराला के पत्र, अमृत राय का चिट्ठी पत्री, और UGC-NET के पाठ्यक्रम में रह गया है हरिवंश राय बच्चन का क्या भूलूं क्या याद करूं।
तो इसे कल कराकर समाप्त कर दिया जाएगा। बाकी अपनी खबर, आवारा मसीहा, सुधिया उस चंदन के वन की, चीड़ों पर चांदनी, मेरा परिवार, ऋण जल धनजल, प्रेमचंद के साथ दो दिन, ये जो यूपीएचएससी में है वो आप लोगों को कराया जा चुका है, उसका लेक्चर, उसका पीडीएफ आपको मिल गया है। वहीं UGC-NET के पाठ्यक्रम में माटी की मूर्तें, ठकुरी बाबा, मुर्दहिया, प्रेमचंद घर में, एक कहानी यह भी, आपोदरी, भोलाराम का जीव, जामुन का पेड़, संस्कृति के चार अध्याय, एक लेखक की डायरी, मेरी तिब्बत यात्रा और अरे आयावर रहेगा रहेगा याद, इतनी चीज़ें आप लोगों को कराई जा चुकी हैं। कल पंद्रह अगस्त से नया बैच शुरू हो रहा है, लेकिन उससे पहले आप लोगों को जो बचा हुआ है ये तीन चार चार लेक्चर, उसका पीडीएफ, उसका लेक्चर आपको मिलेगा और फिर भाषा विज्ञान शुरू करेंगे हम लोग। रात में नौ बजे इन्हीं दोनों लेक्चर पर आधारित लाइव कक्षा हम लोग करेंगे, उस पर आधारित प्रश्नोत्तरी की बात की जाएगी।